कौसांबी जन्पत कड़ा भलाग के साजादपूर ग्राम सभा की ये घटना है जहां लगभग 500 लोग रहते हैं यहां खड़ंजा ना लगने की वज़े से ग्यान मती सहीद 500 लोगों को आने जाने का रास्ता नहीं है समयस्ता हमारी यह है छोटे छोटे बच्चा नहीं निकल पाते गांठी भर पानी में आते हैं जाते हैं बारिस होती सारा गांओ के पानी इस रास्ते से आता है तो अभी तक आप लोगों ने क्या प्रयास किया इसके लिए हमने बहुत प्रयास किया लेकिन कुछ सुनाई पर अब आप लोग क्या चाह रहे हैं हम चाह रहे हैं कि में रास्ता है इस सारा आदमी आता है जाता है इस बन जाए काइदे से हमका समयस्ता है कि यह से घूरा गाईरी सब लाएके आई थी चारा पानी सब लाएके जाई ती मैदान सब जाई थी बहुत कीचा कांदी में आई तो आप लोग क्या रहे हैं? आप हम चाहिए रहे नहीं कि बाठी जार सिंसी बन जाए, हुंगा से लख पियारना था मेरी पिरसानी है कि यहां से इस में रास्ता किम से कम 500 लोग ऑना जाना इस रास्ते से और 200 घर पर ते हैं में रास्ता है और इस पे निरा कीचड है प्रधान जी कहते हैं कि लग जाएगा लग जाएगा ऐसे कहते हैं तो धाई जाल पूरा बिता दिये लिए लिगा लेगा आज तक कोई सुनवाई नहीं हमारी तो अभी आप लोग क्या चाह रहे हो? अब हम लोग चाह रहे हैं कि इस पे मिट्टी पड़े और मिट्टी पड़के इस पे खड़िंजा फिर से लेगे दुबारा और पुलिया तूटी हुई है पुलिया फिर से बने मैं यह चाहता हूँ कि इस ग्राम सभा में जो खड़िंजा तीन फिट नीचे लगा है वो उखाड़कर उपर लगाया जाए जिससे ग्यानमती सही 500 लोगों को आने जाने का रास्ता मिले यह समस्या ग्राम परदान द्वारा हल कराई जा सकती है ग्राम परदान के मुबाइल नंबर 95-94-2007 पर कॉल कर दबाव डालें ताकि इस समस्या का समाधान हो सके मैं महेश कुमार सहजादपूर कौशामभी उत्तरप्रदेश से इंडिया अनहट के लिए पर लिए जजाद म्हार परिए समस्या रास्तरप्रत कार्राव जडिया थाल रास्तरप्राव